Hello everyone, keepingit delicious में आज की रेसिपी है PANEER chilli. Paneer chilli की ग्रेवी बनाने के लिए हमें इन सब सब्जियों की ज़रूरत है। यहाँ पर मैंने लिए हैं चौड़े टुकड़ों में कटे हुए शिमला मिर्च, प्याज, छोटे टुकड़ों में कटे हुए लहसुन, लंबी लंबी कटी हुई अदरक और थोड़ी सी हरे मिर्च। यहाँ पर मैंने लिया है 500 ग्राम पनीर, जिसे चौड़े टुकड़ों में कट किया है। PANEER chilli की पनीर को हमेशा इस तरह से चौड़े टुकड़ों में कट किया जाता है। ठीक इस तरह से आप अपनी पनीर को कट कर कर साइड रख लें। अब एक बड़े से बोल में हम डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लावर और दो चम्मच मैदा। फिर उसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और आधी चम्मच काले मिर्च पाउडर, जिसे गोलकी पाउडर भी कहते हैं। अब पानी से इसकी मीडियम घोल बना लेंगे। घोल बहुत थिक भी नहीं और बहुत पतली भी नहीं, इस तरह की मीडियम कंसिस्टेंसी वाली घोल हमें रेडी कर लेनी है। अब एक पैन में हम तेल गर्म करेंगे। तेल थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए क्वांटिटी में, ताकि पनीर इसमें अच्छे से फ्राई हो सके। अब इस घोल में हम पनीर को डालेंगे। चारों तरफ बैटर इसमें अच्छी तरह से लगा देंगे और फिर इसे धीरे से उठाकर हम ऑयल में डालेंगे डीप फ्राई करने के लिए। अब तेल में हम एक बार में चार से पाँच पनीर डालेंगे, उससे ज़्यादा नहीं, वरना वो आपस में चिपक जाएगी और टूट जाएगी। इस तरह से चार से पाँच पनीर को दोनों साइड से अच्छी तरह से लाल कर लें मीडियम फ्लेम में। बस ये अच्छे से लाल हो चुकी है, अब इसे बाहर निकाल लें। ठीक इस तरह से आप सारे पनीर को फ्राई करके निकालें। अगर आप इसे और भी ज़्यादा क्रिस्पी बनाना चाहती हैं तो एक बार फिर से गरम तेल में इसे डालें एक मिनट के लिए और बाहर निकाल लें। अब बचे हुए तेल में हम डालेंगे कट किए हुए लहसुन। सबसे पहले लहसुन डालना है, इसे हल्का सा लाल करना है। देखिए हल्की सी लाल हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे अदरक, जिसे लंबे लंबे मैंने कट किया था। दो मिनट फ्राई होने के बाद इसमें डालेंगे हरी मिर्च। एक मिनट इसे फ्राई करें और अब डाल देंगे प्याज और शिमला मिर्च। अब हमें इसे हल्का सा दो से तीन मिनट फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा नहीं, बस इसे दो से तीन मिनट फ्राई करना है। इसमें आप चाहें तो हल्की सी नमक डाल दें, ये और भी ज़्यादा अच्छे से फ्राई होती है। अब हम इसमें डालेंगे टोमेटो केचप या टोमेटो सॉस, जो भी आप डाल सकती हैं।
एक से दो चम्मच सोया सॉस, बहुत ज़्यादा सोया सॉस नहीं वरना इसकी कलर ब्लैक हो जाती है। छः चम्मच टोमेटो केचप और उसमें दो चम्मच सोया सॉस। अब हम डालेंगे हाफ़ टी स्पून कॉर्नफ्लावर को पानी में मिक्स करके रखा है। अब हम ग्रेवी में इसे डाल देंगे। इसे ग्रेवी काफ़ी अच्छे से थिक हो जाती है। बस डालकर हमें एक बार अच्छे से इसे मिक्स करना है। दो मिनट में काफ़ी अच्छे से थिक हो गई है। अब हम थोड़ी सी चीनी डालेंगे और हल्की सी नमक। दो से तीन मिनट अब हम इसे फ्राई करेंगे। हल्की सी चीनी इसमें इसलिए डाली जाती है, सॉस ये काफ़ी खट्टी हो जाती है तो इसमें चुटकी भर चीनी और हल्की सी नमक देने से इसकी टेस्ट काफ़ी इवनली हो जाती है, ज़्यादा खट्टी नहीं लगेगी। अब जिसमें डालेंगे थोड़ी सी कसूरी लीव्स। कसूरी लीव्स ग्रेवी को काफ़ी अच्छा टेस्ट देती है। अब डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। एक से दो मिनट इसे अच्छे से फ्राई करें और फिर इसमें पनीर डाल दें। पनीर डालने के बाद फिर से हम इसे दो से तीन मिनट अच्छी तरह से मिक्स करते हुए चलाएंगे। फ्लेम एकदम हाई रखें और चलाते रहें। अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी कट की हुई कोरिएंडर लीव्स, धनिया पत्ता, और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बस ये रेडी है अब सर्व करने के लिए। रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकती हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।